टॉपिक है केटलिस्ट, तो केटलिस्ट के बारे में समझ लेते हैं क्या होता है तो केटलिस्ट की डेफिनिशन लिख लो इट इस अबस्टेंस बारे में पर्मानेंट चेंज इन मास अंड कॉम्पोजिशन अट दा एंड आफ दी रियक्शन तो यह इसकी डेफिनिस है ने केटलिस की यह रियक्शन की स्पीड को चेंज कर देता है अब यह स्पीड को बढ़ा भी सकता है और कम भी कर सकता है जो स्पीड को बढ़ाते हैं उनको पॉजिटिव केटलिस और जो स्पीड को कम करते हैं उनको नेगेटिव केटलिस बोलते है और catalyst जब reaction गतम हो जाती है तो उसका mass और composition वही रहता है ठीक है और catalyst के बारे में एक important बाद यह है कि जो catalyst होता है वो reaction को initiate नहीं करता ठीक है reaction को initiate नहीं करता catalyst या तो वो speed को बढ़ाएगा या उसको कम करेगा ठीक है और small amount भी लोगे catalyst का तो reaction हो जाएगी तो catalyst से related यह definition हो गए इसकी अब हम जो इस chapter में लेने वाले है वो लेने वाले है positive catalyst मदब जो rate of reaction को बढ़ाते हैं बागी surface chemistry में catalyst करके पूरा topic है तो वहाँ detail में हम बढ़ेंगे सारे catalyst जितने भी है तो अभी हम सिर्फ positive catalyst की बात करेंगे और उसका activation energy के साथ variation देखेंगे तो अगर मैं energy profile diagram बनाओ energy profile diagram मैं एक reaction ले रहाँ reactant से बन रहा है product और एक with catalyst और एक without catalyst की बात करेंगे और जो catalyst मुँँ कौन सा है positive catalyst है तो मैंने अगर इसका graph बनाया energy profile diagram बनाया potential energy versus time for reaction या reaction coordinate लिखो यहाँ पर तो reaction जो reaction हो रही है वो RCP बनना है तो reactant की अपनी कुछ energy होगी जिसको मैं बोलूँगा potential energy of reactant और मैं reaction exothermic ले लेता हूँ ठीक है तो यहाँ पर EP कहाँ आएगा नीचे आएगा तो यह हो गया आपका जो potential energy है वो किसकी product की अब reaction यहाँ से start हुई transition state पहुँची और product बन गया ऐसा तो यह वाला जो मैंने graph बनाया है ठीक है इस graph को मैं बोल देता हूँ यह आपका without catalyst वाला graph है ठीक है यह इसका transition state है अब अगर मैं यही graph बनाऊ with catalyst तो catalyst क्या करता है positive catalyst क्या करता है rate of reaction को बढ़ाता है कैसे बढ़ाता है वो एक alternate path प्रवाइड कर देता है कम activation energy का देखो catalyst ने इनकी energy change नहीं करी catalyst ने क्या कर दिया एक alternate path प्रवाइड कर दिया पहले जो activation energy थी वो क्या थी यह थी तो मैं यह बोल रहा हूँ इस activation energy का नाम है यह अनकेट अनकेट का मत्दब uncatalyze और जो यह वाली activation energy है यहां से लेकर यहां तक इसको बोल रहा हूँ है इसका मत्दब catalyze तो एक ही reaction हो रही है उसको मैंने without catalyst और with catalyst लिया है अगर without catalyst लेते हो तो activation energy जादा होती है और catalyst डाल देते हो तो effective energy कम हो जाती है तो उसने क्या करा पीक को छोटा कर दिया तो पहले आपको बड़ा वाला पहाड चड़ना पड़ रहा था अब आपका छोटा पहाड हो गया इसका मत्दब reaction जल्दी हो जाएगी अब इसका relation हमें लिखना है temperature के साथ तो RNS equation का use करेंगे क्या के cat cat मतब catalyze is equal to a e to the power minus ea cat divided by t यहाँ पर t और a constant है बागी vary कर रहा है और एक equation क्या बनेगी के uncat is equal to a e to the power minus ea uncat divided by t अब इन दोनों equation को मैं divide कर रहा हूँ इसको वरनों equation number 1 और यह 2 तो अब मैं कर रहा हूँ 1 by 2 तो देखो क्या दिखेगा आपको ऐसा दिखेगा k cat upon k uncat is equal to a cancel हो जाएगा डिवाइड करने पर और जब मैं इसको divide करूँगा इस से तो जब divide आएगा तो यह नीचे negative जो है वह उपर जागे positive हो जाएगा तो e to the power ea uncat यह plus में बन जाएगा upon t minus ea cat upon t ऐसा दिखेगा अब मैं इस में log ले लेता हूँ base e वाला तो ऐसा दिखेगा ln k cat upon k uncat k cat upon k uncat यहाँ पर मैंने log ले लिया यह पूरी की पूरी पावर आगया जाएगी और ln e to one होता है इस में से भी मैं क्या कर रहा हूँ t को common ले रहा हूँ तो यहाँ जाएगा 1 by t इदर और यहाँ बचेगा आपका ea uncat minus ea cat यह आपका formula बन जाएगा देखो तो मैंने t को बाहर कर लिया ea uncat minus ea cat यह आपकी equation बनेगी अब इसी equation का हम use करके इसके numerical को solve करेंगे तो यह वाली equation आप जरूर याद करें तो यह catalyst का variation हो गया rate constant पर note कर लो अब हम बात कर लेते numerical की ठीक तो numerical जो catalyst पर based होगा kinetics में वो कैसा होगा इस type से की numerical लिखाया आप read कर सकते हो ratio निकालना आपको catalyze और uncatalyze rate constant का जो अभी पीछे relation बनाया हमने आपको energy activation वाली दे रखी catalyze के लिए 100 और uncatalyze के लिए 200 kg अब क्या करोगे आप formula देखो पीछे जो बनाया था ln k cat upon k uncat is equal to ea uncat minus ea cat divided by t यही था formula आपका अब इसमें put कर रहा हूंगे मुझे कैसी है k cat और k uncat चाहिए तो ln k cat को मैं बोल देता हूं suppose k1 और k uncat को लिख रहा हूं k2 तो k1 by k2 निकालना है यह uncat कितना दे रखा आपको 200 kg दे रखा है तो जूल में convert कर लो और यह दे रखा 100 cat वाला catalyze के activation energy वेसे भी कम होगी uncatalyze 27 degree centigrade को kelvin में convert कर दी यह 300 आजाएगा आप क्या करो इसको थोड़ा solve कर लो 200 में से 100 माइनस कर दो 100 बचेगा और into 10 की पावर 3 common आजाएगी यहाँ तो ln k1 by k2 is equal to 100 और 10 की पावर 3 divided by 300 cancel कर दो यह 2 0 तो यह 3 बचेगा यहाँ पर है ना आप मैं क्या कर रहा हूं अंटी लोग ले रहा हूं तो k1 by k2 क्या आ गया इटू दी पावर 1000 by 3 यह आपका अंसर आ गया तो इस तरीके से अप्रोच करना आपको catalyze related numerical नोट कर लो अगला टॉपिक स्टार्ट करते हैं अगला टॉपिक है molecularity बहुत important है ध्यान से समझेगा molecularity क्या होती पहले basic definition लेखू the number of reacting molecules the number of reacting molecules which must collide simultaneously to bring about a chemical reaction मतला अब एक chemical reaction चल रही है तो उसमें reacting molecule कितने एक साथ collide हो रहें उसको molecularity बोलते हैं और यह purely theoretical concept होता है ठीक है इस से related अपन पहले थोड़ा समझ लेते हैं कि molecularity को फिर इस से related point भी लिख लेंगे जैसे मालो एक है मेरे पास H2 molecule और वो टकरा रहा है I2 molecule से तो क्या बन रहा है 2HI तो एक H2 molecule एक I2 molecule से टकरा रहा है तो क्या बन रहा है इसमें 2HI ठीक है और यह reaction जो है इसके बारे में बोल रहा हूँ कि reaction है elementary reaction या one step reaction दीक है elementary reaction आपको given है या one step reaction आपको given है और उसमें आप से बोला गया है कि molecularity के बारे मताओ तो molecularity क्या आएगा इसका एक molecule इसके एक molecule से टकरा रहा है मतलब molecularity इसकी क्या हो गई 2 तो आप सीधे theoretical ही बता सकते हो कि molecularity कितनी होगी आप इससे related कुछ important point के बारे मात कर लेते हैं तो important points लिख लो क्या क्या है पहला molecularity can be 1, 2 and 3 second point molecularity greater than 3 is rarely observed ऐसा इसलिए क्योंकि बहुत सारे molecule एक साथ टकरा है मतलब जैसे 3 से ज़्यादा molecule एक साथ टकरा है उसकी probability कम है उससे पहले ही 2 molecule टकरा चुके होंगे या 3 molecule टकरा चुके होंगे तीन से ज़्यादा बहुत ही rarely मिलेगा आपको कि उसके पहले ही टकर हो चुकी होगी तीसरा पॉइंट Molecularity Can never be Zero and negative ठीक है theoretical concept और molecule टकराने चाहिए molecule negative में कैसे हो सकता है या कोई भी molecule ना टकरा ऐसा कैसे हो सकता है ठीक है fourth point for elementary reaction for elementary reaction और one step reaction और single step reaction ये तीनों बात है सेम है और RDS rate determining step भी अगर आजाए ठीक है molecularity is equal to order of the reaction पीछे हमने जब order में numerical कर रहे थे हूँ एक mechanism वाला question दिया जाता था फिर हम उसमें slow step से rate लिखते थे फिर केसी लिखके नया rate expression बनाते थे याना याद आ गया होगा तो जो elementary reaction है या one step है या single step या rate determining step दे रखा आपको slow step दे रखा है ना RDS या फिर यहां क्या लिख सकते हो slow step तो उसके लिए molecularity और order सेम बात होती है ठीक है fifth point for complex reaction for complex reaction there is no meaning of molecularity there is no meaning of molecularity माम प्रिया है इसका मतलब क्या है कि complex reaction में हम the probability के बार इसरी लेकिन अगर complex में हमसे एक individual step का मुझे से महालो slow step आपाता है complex reaction में तो उसके लिए molecularity defined कर सकते हो लेकिन complex reaction के लिए molecularity नहीं बता सकते है individual reaction कीНАeti ही पताई जासकते है और complex में हम सुनों की molecularity देखके बता सकते हैं और molecularity और order क्या होगी बड़ाबर बात होगी तो यह कुछ important point है molecularity से related अच्छा molecularity और order में का difference है order एक experimental quantity है molecularity purely theoretical based है collision पर based है और order क्या है आपका negative भी हो सकता है molecularity क्या है आपकी 1,2 या फिर 3 अच्छा एक बाँ बताओ molecularity 1 कैसे हो सकती है भाई अगर टकर होगी तो 2 molecule की होगी न एक molecule अपने आप में कैसे टकरा सकता है ऐसा हो सकता है कहां पर हो सकता है जो भी compound इस टाइप का है जैसे NH4NO3 देखो अगर मैं इसका decomposition करा हूँ तो इसकी molecularity 1 होगी देखो NH4NO3 जो है अगर मैं इसको heat कराता हूँ तो यह बनाता है N2 प्लस 2H2O दो यहाँ पर 3 यह तो यहाँ पर N2O कर दो है न N2O प्लस 2H2O तो आप देखो NH4NO3 तो एक ही molecule है न लेकिन इसमें जाना ध्यान दो इसमें दो आइनिक स्पीसी है एक positive और एक negative तो इंट इस टाइब के आइनिक compound की molecularity 1 होगी ठीक है सोचने में ऐसा लगता है कि molecularity एक कैसे हो सकती है क्यों molecule तो एक से ज़्यादा टकराएंगे ना लेकिन हो सकती है इस टाइब के compound में जब हम heating कराते ना तो molecularities की वन होती है नोट कर लो बिल्कुल basic था molecular है आगे बढ़ता है बन collision थियोरी पर इसको नोट कर लो पहले ले लास्ट टॉपिक है अपना collision थियोरी यह जयी में और नीट तक का हो जाएगा इसके बाद हम लोग एक और lecture में मनाऊंगा जिसमें मैं series reaction parallel reaction equilibrium reaction वगरा लूँगा ठीक है वो जो अलग से advance वाला पार्ट है यहां तक का आपका chemical kinetics जैई में और नीट तक का खतम हो गया है ठीक है तो last theory collision theory समझ लो basic theory है तो collision theory क्या होती collision theory actually based है molecule की collision पर ठीक है वो किस तरीके से टकरा रहे हैं कितनी speed से टकरा रहे हैं और जब टककर होगी तब ही product बनेंगे लेकिन सारी टककर से product नहीं बनेंगे effective collision होना चाहिए यह सब चीज़ें हम बात करेंगे इसमें ना जैसे एक reaction है a plus b से क्या बनना product तो जो rate of the reaction है वो कि तीन factor होते हैं एक है P, एक है ZAB और एक है e to the power minus ea by RT यह तीन चीज़ें हैं जिस पर जो rate है किसी भी reaction की वो depend करती है जो P है इसको बोलते है probability factor और hysteric factor ZAB जो है ZAB इसको बोलते हैं collision frequency collision frequency की definition यह है कि number of collision number of collision per second per unit volume per unit volume और reaction mixture जो भी टकर आ रहे हैं आपस में है ना molecules यह इसकी definition है और यह जो e to the power minus ea by RT है यह है fraction of molecules यह है fraction of molecules having energy greater than और equal to ea यह वाली बात ध्यान से समझने की है इसका मतलब क्या है यह जो है e to the power minus ea by RT यह fraction of molecule है जिसकी energy या तो ea है या उससे जादा है क्यों अगर मालो आपको पहाड पे चड़ना है आपको जो नीचे से लेकर peak तक पे जाने की energy ही नहीं मिल पा रही है तो उस तरफ कैसे जाओगे मतलब reaction कैसे complete होगी तो आप पहाड पे चड़ी नहीं पा रहे हो ऊपर peak तक महुची नहीं पा रहे हो तो आप उस तरफ नहीं जा सकते हो तो वो molecule उनका fraction जिनकी energy या तो ea हो या इससे जादा हो ea से जादा होगी तब तो आप पार कर जाओगे लेकिन minimum जो requirement है वो क्या है activation energy तो मिलनी ही चाहिए अगर activation energy नहीं मिली है तो reaction नहीं होने वाली तो ये तीन factor पर depend करती है किसी भी reaction की rate अब ये जो steady factor या probability factor ये क्या होता है इसके बारे में समझने के लिए मैं आपको एक example ले रहा हूँ एक reaction होती है SN2 reaction ठीक है अगर आपको SN2 reaction के बारे में ज़्यादा नहीं पता तो जो मैं समझा रहा हूँ वो समझ लो SN2 reaction में क्या होता है जैसे CH3 BR इसकी reaction हो रही है OH- के साथ तो OH- क्या करेगा इस carbon पर attack करके BR हटाएगा अगर ज़्यादा detail नहीं पता तो आप इतना समझ लो कि OH- इस carbon पर attack करके BR हटाएगा अब OH- अगर मालो front से आया तो अगर मैं यहाँ polar D की बात करूँ तो plus minus delta plus और delta minus होगी carbon और bromine के बीच में तो यह negative और यह भी negative इसका मदाब होगा repulsion और repulsion होगा इसका मदब इस तरफ से OH- approach नहीं करेगा इसको मैं बोलूँगा improper collision मदब टकराएंगे तो लेकिन reaction नहीं होगी improper collision मदब इससे product नहीं बनने बाला तो अब OH- क्या करता है OH- back side से attack करता है OH- इसके back side से ऐसे जाएगा कि OH- इस पर attack करेगा और यह BR निकल जाएगा इसको मैं बोलूँगा proper collision और proper collision से ही product बनता है improper से product नहीं बनता है जैसे माल लो दो कार की टकर हो रही है अगर माल लो दो कार की टकर हो रही है और कार के airbag खुलने है तो एक proper speed में टकर होनी चीए तभी airbag खुलेंगे अगर माल लो धीमेसी टकराए तो airbag तो खुलेंगे अगर बहुत तेजी से टकरा है तो airway खोलेंगे, मतलब आपको airway खोलने है तो एक proper speed होनी चीए, ठीक है, और एक proper orientation, ऐसा नहीं कि touch करके निकल के, आपको सीधा टकराना उसमें, तो अगर मैं इसकी टकर इससे सीधे करा हूँ, ऐसा नहीं कि OH- का molecule कार्बन को छूते होनी चीए, मतलब एक proper orientation होना चीए इसका, ठीक है, तो अब ये वाला होता है proper collision और ये वाला होता है improper collision, तो proper collision से product बनेगा और अगर product लिखना चाहो तो product ये बनेगा, CH3 plus BR- निकल जाएगा, ऐसा, तो जो proper collision है, मतलब probability of इस type की collision, वो बताता है आपका static factor या probability factor P, अब number of collision कितने ज्यादा हो रहे हैं, भाई number of collision भी तो चाहिए आपको, जितने ज्यादा collision उतना बड़ी है product बनना है, है ना, तो OH- carbon protect करेगा, मतलब number of collision अगर ज्यादा होंगे, तो effective collision होने के chances भी उसमें ज्यादा है, फिर, वो कौन बताता है collision frequency, जितनी ज्यादा होगी, उत्ती ज्यादा बनाएंगे नहीं, है ना, तो basically ये तीन factor होते हैं, जो किसी भी particular chemical reaction को determine करते हैं, ठीक है, तो ये basic है, विल्कुल collision theory का, note कर लो इसको, collision theory का एक numerical होता है importance है, वो मैं आपको बताये तो हूँ कैसे करना है, question बढ़ लो क्या कह रहे हैं, एक reaction दे रखे, आइपोधेटिकल reaction, activation energy दे रखे 200 kcal per mole, 1000 Kelvin per, और आपको निकालना है, अब ये ध्यान से पढ़ना, calculate क्या करना, fraction of molecules of reactants, having energy greater than or equal to Ea, अब ये क्या था, पीछे collision theory में जो हमने पढ़ा, वो ये था कि E to the power minus Ea by RT, ये होता है fraction of molecule, मतलब आपको क्या करना है, इसकी value निकालना है, ठीक है, तो answer आजाएगा आपना, तो simple सा है, तो E to the power minus Ea कितना दिया है, आपको 200, और इसको मैं convert कर दूं, kilo को, 10 की power 3 कर दिया, upon, R किसमा रखना, calorie म में दिया है, तो उसमें solve कर रहा हूँ, और temperature क्या है, इसका 1000 नीचे, Kelvin में, इससे एक cancel हो गया, और 2 से ये हो गया आपका 100, तो आपका answer आपका आपका क्या, ये हो गया answer, क्या fraction of molecules, ये है आपका fraction of molecules having energy greater than or equal to activation energy, तो ये आपका answer आ गया, तो collision theory पर बेस्ट यह नहीं मेरे रिकल आपको मिलेगा, नोट कर लो इसको,